कि अब बढ़ने के साथ साथ कुछ मजलाओं में और कुछ कुर्सों में हुए पिसाब रोकने की छंता कम हो जाती है अब बढ़ने के साथ करने के साथ काम पर दोड़ना परता है और कभी कभी कपड़ा भी खराब हो जाता है तो मैं ऐसी माताओं और बहनों को बताना चाहिए कि इसका इलाज अर्संभर है उन्हें अपने फिजिशियन बॉक्टर या इरॉल्जिस से मिलना चाहिए और इसका इलाज करना चाहिए इसलिए कि इस समस्या से उनकी जीवन सैली पर कुटो माई करता है ना वो बजार जा पाती है ना बीवासा भी प्टेंट कर पाती है यहां तकी तक कि पुझा करते करते भी कभी कभी पिसाब लग जाता है तो पूजा में भी व्यादा होती है इसलिए मैं इसे सफर करने वाले सभी मरीजों से अपील करूँगा कि वो इसका इलाज कराएं दवाईयां आ गई हैं दवाई से इसका इलाज संभव है वो पून रुद से इस समस्या से मुट्ट हो सकते है अज़ मैं देखर हो सकते है वो पून आ गई हैं दवाईयां दवाईयां दोता है